हेलो दोस्तों, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। दोस्तों, मैं खुर्शीद अहमद भाई जी, ज़िला बिजनौर, यूपी से आपका दोस्त। जैसा कि आपको पता है कि मेरे यहाँ जो दरवाजे हमारी फैक्ट्री में तैयार होते हैं, उसको हम विदाउट पॉलिश आपको दिखाते रहते हैं। और इन दरवाज़ों की वीडियो भी मैंने आपको पहले विदाउट पॉलिश दिखाई थी। और आज मैं आपको ये दरवाजे जो मेरे यहाँ पॉलिश हुए हैं, उनको मैं विद पॉलिश आपको दिखाना चाह रहा हूँ कि ये जो हम हमने क्वालिटी बनाई थी, आप यूट्यूब पे सर्च करना इसको तो भाई जी furniture house के नाम से तो आपको ये वीडियो, इसकी जो प्लेन वीडियो है, रफ की, वो आपको मिल जाएगी। तो ये पॉलिश होने के बाद इसकी क्या फिनिशिंग आई है? अभी ये पॉलिश हमारा फाइनल नहीं है, अभी इस, ये प्रोसेस में है, अभी फाइनल इसको नहीं लगा है। मेरे साथ आप जुड़े रहिए दो मिनट के लिए तो मैं आपको इसके रेट के बारे में भी पॉलिश का क्या खर्चा आया है एक दरवाजे पर, और इस पूरे दरवाजे का विदाउट पॉलिश क्या खर्चा है, वो सारा मैं आपको बताने वाला हूँ। डिज़ाइनिंग बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही सुंदर है, क्योंकि जब आप इसको कोरा देखते हो तो ये डिज़ाइन जो है आपका 20 परसेंट खूबसूरत लगता है, और पॉलिश होने के बाद ये 100 परसेंट आपको खूबसूरत दिखाई देता है। जब इसका पॉलिश का आपको फाइनल का हाथ लगेगा तो इसके अंदर जो है फिनिशिंग भी आ जाएगी और चमक भी आ जाएगी। तो चलिए दोस्तों, विस्तार से शुरू करता हूं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई जी furniture house को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। अगर हमारी बात आपको अच्छी लगे, क्वालिटी अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कर दिया करें। अब मैं आपको दिखाता हूं कि ये जो दरवाजे हैं ये डबल साइड है। ज़रा हमारे मिस्त्री साहब जो पेंटर साहब, इसको ज़रा दरवाजे को घुमा करके दिखाओ। आयो, ये जो दरवाज़ा है ये डबल साइड है, यानी दोनों तरफ से एक जैसा है। जैसा आपको यहाँ पर ये फ्रंट साइड दिख रही है, ऐसा ही आपको ये बैक साइड भी दिखाई देगा। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए इसकी बैक साइड भी देखिए, यानी इसमें उल्टा सीधा कुछ नहीं होता। सबसे मेन चीज जो है ना दरवाजे की खास बात यह है कि उल्टा सीधा कुछ नहीं होता। दोनों तरफ से आप देखोगे तो दोनों तरफ से आपको एक जैसा ही दिखाई देगा। ये हमने इसको पलट के रख दिया है, ये देखिए, तो फ्रंट से भी ऐसा ही है और बैक से भी ऐसा ही, इसको भी जो है बदल के रख दो। ये देखिए दोनों तरफ से एक जैसा। तो इसकी जो कीमत है दरवाजे की विदाउट पॉलिश दोस्तों जो मैं बनाता हूं, ये आठ सौ रुपये स्क्वायर फुट के हिसाब से बनाता हूं। अब आप चाहे इस डिजाइनिंग में बनवा लो, चाहे आप दिले में बनवा लो, यानी सॉलिड वुड जिसमें कोई प्लाई की मिक्सिंग नहीं, किसी तरह की किसी दूसरी लकड़ी की मिक्सिंग नहीं, 95% आपको पक्की लकड़ी, जो कि पक्की लकड़ी में भी अब इसमें दो किस्म होती है। मैं आपको बता दूं, अब सागवान जो है ना, सागवान जिस स्टेट में जाओगे आप अलग ही तरह का सागवान मिलेगा। अब हमारे यहाँ जो सागवान मिलता है, आपको मैं बताऊं, वो उत्तराखंड का मिलता है, जिसको हम बोलते हैं सीपी सागवान। और सीपी एक नागपुर का भी है और एक एमपी का है।
तो दोस्तों ये जो सागवान में हमारे इंडियन जो सागवान है उसमें जो सबसे बढ़िया सागवान है ये तीन ही स्टेट की सागवान है, नागपुर, एमपी और उत्तराखंड। एमपी की सागवान जो होती है उसका जो कलर होता है इससे डार्क होता है, उसके अंदर कालापन ज़्यादा होता है लकड़ी के अंदर, तो इतनी खूबसूरती उस दरवाजे के अंदर नहीं आती। रेशा अगर ज़्यादा आपने काला कर दिया उसको तो वो भी ज़्यादा खूबसूरत नहीं होगा, जबकि इसकी जो ज़मीन होनी चाहिए लकड़ी की वो हल्की येलो कलर होनी चाहिए, काला रेशा होना चाहिए। तो इस तरह का इसमें जो है खूबसूरती बहुत ही बेहतरीन और बहुत ही ज़बरदस्त आपको दिखाई देगी। और जब ज़्यादा डार्क होगा ना कलर लकड़ी का, ज़्यादा ब्लैक में होगा, तो वो दरवाज़ा ज़्यादा ब्लैक नज़र आएगा इसको। कुल मिलाकर कहने की बात यह है कि जो उत्तराखंड का सागवान हम आपको देते हैं, गारंटी होगी काले रेशे में आपको होगी 95% पक्का देंगे और दोनों तरफ से एक जैसा देंगे। आठ सौ रुपये स्क्वायर फुट देंगे आपको, आठ बना करके दरवाज़ा आठ सौ रुपये स्क्वायर फुट देंगे, दोनों तरफ से एक जैसा होगा। दिले में सॉलिड वुड होगी, किसी भी लकड़ी का कोई भी मिक्सिंग नहीं होगा, दोनों तरफ से आपको एक जैसा। अगर आप वन साइड में लेना चाहते हो उसको, यानी यही डिजाइन जो हमने आपको ये दे रखा है, जैसा कि फ्रंट पे चमक रहा है, पीछे से ये खाली होगा आधा इंची, तो पीछे से आधा इंची ये खाली होगा, तो ये वाला डिजाइन अगर आप लेना तो छह सौ रुपये स्क्वायर फुट में आपका बन जाएगा। यानी कुल मिलाकर अगर मैं आपको पूरे दरवाजे की कॉस्ट बताऊं, अगर आपका सात तीन का ये दरवाज़ा है, सात फुट लंबा है, तीन फुट चौड़ा है, तो ये दरवाज़ा आपको लगभग लगभग आपको बारह हज़ार छः सौ रुपये में वन साइड पड़ेगा और आपको लगभग सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में दोनों साइड का पड़ेगा। बारह हज़ार छः सौ रुपये में आपको वन साइड पड़ेगा और सोलह हज़ार आठ सौ रुपये में आपको दोनों साइड पड़ेगा। यानी जैसा कि ये चमक रहा है, मैंने आपको ये दरवाज़ा दिखाया दोनों साइड। अब इसका दोस्तों लोग पूछते हैं कि जी पॉलिश का खर्च कितना आता है। अब मेन मुद्दे पर आते हैं, मेन बात पर आते हैं कि ये जो पॉलिश हमने किया है इस पे, इसमें इस पॉलिश करने का खर्च कितना आएगा दरवाजों का दोनों का, या फर्ज करो एक दरवाजे में पॉलिश करने का कितना खर्चा आता है। अब पॉलिश की भी अलग अलग क्वालिटी है, जैसे कि ये वाला जो पॉलिश है, ये जो पॉलिश हो रहा है ये लैकर में हो रहा है, इसकी जो क्वालिटी है, जो हम बोलते हैं कि जी कौन सी क्वालिटी का पॉलिश है, तो इसको बोलेंगे लैकर। अभी ये फाइनल नहीं है, फाइनल एक इसका एक कोट इसको अभी लगना बाकी है, जो इसका फिनिशिंग का हाथ आएगा इसके ऊपर अभी रेगमाल लगाई जाएगी, घिसाई होगी, उसके बाद में इसको फिनिशिंग का हाथ लगेगा। तो ये लैकर है, इसका जो खर्च आया एक दरवाजे के ऊपर, इसका खर्च आया तीन हजार रुपए का। इसी तरह से अगर हम मेलामाइन की बात करें तो मेलामाइन अगर हम पॉलिश कराएंगे तो उसका खर्च आएगा एक दरवाजे के ऊपर पांच हजार रुपए का। इसी तरह से अगर हम प्यू की बात करें कि प्यू पॉलिश का कितना खर्चा आएगा, तो दोस्तों हर चीज में हर तरह की क्वालिटी होती है, जितना आप अच्छा कराओगे उतनी आपकी क्वालिटी भी बढ़ती चली जाएगी और कॉस्ट भी उसकी बढ़ती चली जाएगी। तो इसी तरह से प्यू पॉलिश का यह है कि मेन चीज अगर आप हाई फाई क्वालिटी में कराते हो तो जिस कॉस्ट का आपका दरवाजा होता है उसी इतनी ही कॉस्ट आपकी पॉलिश में आती है। यानी अगर एक दरवाजा आपका बारह हजार रुपए का है समथिंग, तो आपका पॉलिश भी बारह ही हजार रुपए का उसमें लगेगा। यह है पीयू पॉलिश की, आपको बताऊं मैं पीयू पॉलिश की बात। उसकी वजह यह होती है कि हर चीज में फर्स्ट सेकंड थर्ड क्वालिटी होती है। तो आप मतलब ये है कि थर्ड क्वालिटी का अगर पीयू भी कराओगे तो वो भी अच्छा लगता है और वो आपका तीन से चार हजार रुपए में पीयू भी हो जाता है, चार हजार रुपए में। दूसरी बात यह है कि जब ये दरवाजा नापा जाता है, जब इसकी नपाई होती है दरवाजे की, तो ये दोनों तरफ से होती है, वन साइड नहीं होती। यानी ये जैसा कि हमने लकड़ी का दरवाजा बनाया तो हमने इसको नापा तीन इंटू चार के हिसाब, तीन इंटू सात, तो सात के इक्कीस हो गया। इसी तरह से जब ये पॉलिश वाला नपाई करेगा तो दोनों तरफ से नपाई करेगा तो उसका 21 फुट उधर से हो गया और 21 फुट इधर से हो गया, तो जाहिर सी बात है उसका हो गया बयालीस फुट। अगर उसने सीधा सीधा आपसे सौ रुपए फुट भी लिया दोस्तों तो बयालीस सौ रुपए तो वैसे ही बनते हैं। तो ये करके आपको कुल मिलाकर बात यह है कि एक दरवाजे का पॉलिश का खर्च, ये जो लेकर में है और ये आपका टचवुड में जो पॉलिश होता है ये हल्की क्वालिटी का होता है और हल्की रेंज का होता है, तो ये इनका खर्चा तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार रुपये में आपका दरवाज़ा बन जाता है। इसी तरह से अगर आप पीयू पॉलिश या मेलामाइन कराओ तो कम से कम आठ हज़ार, दस हज़ार, छः हज़ार से कम पॉलिश नहीं होता। तो ये चीज़ें याद रखने वाली सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी। अगली वीडियो में और नए अच्छे दरवाज़ों के साथ और इससे भी बढ़िया और इससे भी बढ़िया पॉलिश के साथ मैं आपको दूसरी वीडियो में मिलूंगा।